दोस्तों, आज जो कॉमिक्स हम पढ़ेंगे उसका नाम है चाचा चौधरी और शिकारी लकड़बग्गा सिंह। शिकारी लकड़बग्गा ये। तो दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। और शिकारी लकड़बग्गा सिंह चाचा चौधरी घर। चाचा जी, आप भी कैसी जगह रहते हैं? यहाँ कोई जंगल ही नहीं। या यहाँ जंगल है? कहाँ? मैं आपको वहाँ तभी ले चलूँगा जब आप वायदा करें कि किसी जानवर को नहीं मारोगे। मैं वचन देता हूँ। तो आओ मेरे साथ। साबू, तुम भी चलो, ताजी हवा खा लेना। यह रहा जंगल। वह चारों तरफ़ हरियाली है ही हरियाली है। वह रहा एक जंगली भैंसा। लकड़बग्गा, तुमने तो किसी जानवर को नहीं मारने का वचन दिया था। कैसा वचन? कौन सा वचन? मुझे कुछ याद नहीं। अरे धाएँ, कमबख्त निशाना चूक गया। भैंसा गुस्से से शिकारी की तरफ़ पलटा। अरे बंदूक में गोली खत्म, कारतूस कारतूस भरने का समय भी नहीं। टिक टिक। चाचा जी बचाओ। मिस्टर लकड़बग्गा, कहाँ क्या वचन याद आया नहीं? आ गया, अच्छी तरह से आ गया, लेकिन पहले इस भैंसे से मेरी जान बचाओ। चाचा चौधरी अपनी पगड़ी खोलता है। चल मेरी पगड़ी दिखा कमाल, पकड़ लिया। अरे साबू, जरा आना मदद को, यह तो मुझे ही खींचे ले जा रहा है। आया चाचा जी। जरा मैं भी देखूँ भाई कि तुझ में कितना दम है। रुक गया, भैंसा रुक गया। बाप रे, इसे रोकना कितना मुश्किल था। चलो जान बची लाखों पाए। पर वह कमबख्त लकड़बग्गा सिंह का चला गया। मैं यहाँ हूँ चाचा जी, अगर वह भैंसा चला गया हो तो मैं नीचे उतरा हूँ। अनोखा जहाज़। साबू, बरसात का मौसम आ गया है, अब तू एक छतरी खरीद ले। मैंने छतरी बना ली है। यह देखो, पैराशूट में तारे फिट करके बीच में एक बिजली का खंभा लगा दिया है। मैं तो समझता था कि तू शरीर से लंबा चौड़ा है, अक्ल कम है, परंतु अब तो तुझमें अक्ल भी आती जा रही है। उधर शहर के एक बाग में, वाह, बचाओ बचाओ, बाढ़ का पानी हमारे घरों में घुस गया है। बाढ़ का पानी बराबर बढ़ रहा है, अगर उन्हें निकाला नहीं गया तो शीघ्र ही सैकड़ों लोग डूब कर मर जाएँगे बेचारे। उफ, बचाओ बचाओ बचाओ। क्या करें, हमारे पास नाव भी नहीं है। क्या मदद लेने दूसरे शहर जाएँ? जब तक हम मदद मदद लेकर दूसरे शहर से लौटेंगे तब तक बाढ़ का पानी उन सबको बहाकर ले जाएगा। तो फिर क्या करें? यहाँ पास ही चाचा चौधरी रहता है, चलो उसके पास चले, वहीं कुछ करेगा। चाचा जी, शहर का दक्षिणी भाग बाढ़ में डूब गया है। अगर शीघ्र ही मदद नहीं पहुंचाई गई तो सब मर जाएँगे। चलो मैं चल कर देखता हूँ। बचाओ बचाओ। फिक्र मत करो, मेरे पास नाव नहीं जहाज़ है। साबू, कूद जाओ पानी में। जय बजरंग बली। आप सब लोग जल्दी से मेरी पीठ पर बैठ जाओ। सब आगे, कोई रह तो नहीं गया? नहीं, सब आगे, अब तुम चलो। चाचा जी, ज़्यादा बोझ से साबू डूब तो नहीं जाएगा? अरे वह तो इतने आदमी और लाद कर ला सकता है। वाह, देखा मेरा जहाज़ तुम्हारे सारे आदमी किनारे पर सुरक्षित ले आया। धन्यवाद।
दानव से टक्कर। रामू और श्यामू दो पॉकेटमार समुद्र के किनारे घूम रहे थे। रामू देख वह बोतल तैर रही है, लपक कर उठा लो, शायद उसमें कुछ माल मिल जाए। अरे इसमें तो एक आदमी बाहर निकाल कर पूछता हूँ कि वह क्या कहना चाहता है। कार खोलते ही, हा हा हा, तुमने मुझे कैद से निकाला है, इसलिए तुम मेरे मालिक हो। तुम मुझे कुछ भी काम कह सकते हो, मैं उसे करूँगा। रामू, हम इसे क्या काम कहें? बेवकूफ चाचा चौधरी, हम पॉकेटमारों और उठाई गिरोह का दुश्मन है और उसकी असली ताकत है साबू। क्यों नहीं इसे हम इसे कहें कि ये साबू को खत्म कर दे। कौन साबू? हा हा, उससे तो मुझे भी एक पुराना हिसाब चुकता करना है। तुम्हारा भी साबू से झगड़ा है? हाँ, साबू भलाई का प्रतिनिधित्व करता है, मैं बुराई का। भलाई और बुराई में हमेशा लड़ाई चलती रहती है। आज उसे ढूंढ कर मैं हमेशा के लिए खत्म कर दूँगा। चाचा चौधरी के घर की तरफ इसे ले चलते हैं, साबू वहीं मिलेगा। उधर चाचा चौधरी दीपू को तीर तीर चलाना सिखा रहे हैं। शाबाश, कमान को खींचो और निशाना साधो। हा हा, साबू आज तो मिल गया, अब तू मरने के लिए तैयार हो जा। ओह, दौड़, गुस्सा मारा। साबू कुछ संभला कि गुस्सा उसके मुंह पर पड़ा। साबू तुरंत पैंतरा बदल, बदलता है और विरोधी को जकड़ लेता है। कहो गर्दन मरोड़ दूं अब? रहम साबू, वायदा करता हूँ करता हूँ करता हूँ कि आगे से तुम्हारे साथ नहीं लड़ूंगा। अच्छी बात है, इस बार तुम्हें छोड़ देता हूँ। बेवकूफ, मुझे छोड़कर तूने मुसीबत मोल ली है। अब मैं अपनी देवी शक्ति से तुझे खत्म कर दूंगा। ओह, देवी शक्ति के प्रभाव से साबू के सारे शरीर में भीषण पीड़ा होने लगती है। हम्म, देवी शक्ति का उद्गम उसके गले में लटका तावीज है। दीपू जरा तीर कमान देना। चाचा चौधरी निशाना लगाता है। वो तीर ने मेरा तावीज काट दिया। अब हम दोनों बराबरी के धरातल पर खड़े हैं। मैं तुम्हें भी कुचल सकता हूँ। मरने के लिए तैयार हो जाओ साबू। आगे बढ़ते साबू ने उसे एक जोरदार पटकनी खिलाई। रामू, हमारा जिन मर गया, भागो यहाँ से। भलाई की बुराई पर हमेशा ही जीत होती है। टूथपेस्ट की चोरी। चाय तैयार, ठहरो पहले मैं टूथपेस्ट कर लूं। अरे यहाँ से टूथपेस्ट ट्यूब कहाँ गई? पेस्ट खत्म हो गया होगा, ट्यूब किसी ने फेंक दी होगी। पर कल ही मैं नहीं ला, लाया था, किसी नौकर ने ही चुराई है। सारे नौकर, मेरी टूथपेस्ट पेस्ट किसने चुराई है? नहीं मालिक, हमने नहीं चुराई, बाजार से नहीं लेकर आता हूँ। पेस्ट करने के बाद सेठ ट्यूब को वहीं पर रख देता है। अगले दिन, अरे आज फिर ट्यूब गायब। इस तरह रो, रोज ही ट्यूबें गायब होती रही। बाप रे, क्या करूं? चाचा चौधरी के पास जाओ, वहीं कुछ हल निकालेगा। ठीक है। चाचा चौधरी के घर पर समस्या जटिल है, तुम्हारे घर चलता हूँ। सेठ के घर, मैं अपनी ट्यूब यहाँ रखता हूँ।
अब आप निश्चिंत होकर बैठ जाइए। तभी आ थू थू पकड़ा, चोर पकड़ा गया, थू थू थू। उसकी तलाशी लेने पर, यह देखो मेरी ट्यूब इसकी धोती में थी। मैं कबूल करता हूँ। आपको कैसे पता चला कि ट्यूब इसकी इसी नौकर ने चुराई है? मैंने टूथपेस्ट की बजाय शेविंग क्रीम की ट्यूब रख दी थी। अनपढ़ नौकर धोखा धोखा खा गया। कमाल रॉकेट का। चाचा जी आज दिवाली, आओ पटाखे चलाए। वाह, इतने सारे पटाखे! दूर हट जाओ, यह बम चल, चलने वाला वाला है। भड़ाम, वाह मज़ा आ गया, क्या धमाके की आवाज़ है। खोटू और छोटू दो बदमाश। खोटू आज दिवाली है, लोगों के पास खूब पैसा होगा, क्यों न किसी आतिशबाजी वाले, वाले को लूटें, रुपए भी आएँगे और चला, चलाने के लिए पटाखे भी मिलेंगे। वाह क्या आइडिया है। चोखेलाल पटाखे वाले की दुकान पर चलते हैं, वह बड़ा अमीर है, उसकी आतिशबाजी भी बहुत बिकती है। ठीक है, उधर ही चलो। वह रहा चोखेलाल, मैं उसके रुपयों से भरी संदूकची संभालूँगा, तुम पटाखे इकट्ठे करना। मैंने संदूकची उठा उठा ली है, तुम पटाखे कार में रखो छोटू। देखते देखते दोनों ठग कार में भाग खड़े हुए। पकड़ो पकड़ो, मुझे लूट गए। चिल्लाना बेकार है, भागकर कोई कार को पकड़ नहीं सकता। दूसरे उनके पास पिस्तौल है, अब तो सब्र से काम लो। चाचा चौधरी रॉकेट चला रहे हैं। दीपू पीछे हट जाओ, रॉकेट चलने वाला है। रॉकेट आसमान की ओर उठा और फिर नीचे। चलता हुआ रॉकेट कार में रखी आतिशबाजी पर आ गिरा। लूटे हुए पटाखे छूटने लगे, बड़ाम धड़ाम बूम वाह, उड़ा दिया बदमाश। कार एक खंबे से जा टकराती है। पकड़ो इन बदमाशों को। चौकीलाल, यह तुम्हारी दुकान से खरीदे हुए रॉकेट का ही कमाल है कि तुम्हारी संदूकची मिल गई। पुराना संदूक। एक दिन मुरली ने अपना कबाड़खाना खोला तो क्यों न इस पुराने संदूक को बेच दें? यह सदियों पुराना और किसी काम का भी नहीं, पर इसको खरीदेगा कौन? Chacha Chaudhary की पत्नी। उसे बेवकूफ़ बनाना काफ़ी आसान है। चाची, संदूक खरीदोगी? कितने का? एक हज़ार का। ये तो बहुत महँगा। यह जादुई संदूक है, जो रखोगी सोना बना देगा। सच? यह लो हज़ार रुपये। लो भगवान, मैं वह कबाड़ी संदूक बेच आया हूँ। चाचा चौधरी के घर लौटने पर एक हज़ार में यह खरीदा है। टूटा फूटा संदूक हज़ार में? मुरली कहता था इसमें जो रखोगी सोना बन जाएगा। तुम ठगी गई। अगर यह संदूक सोना बनाता तो मुरली खुद न लखपति बन जाता। फेंको इसे बाहर। अरे यह पुराना संदूक मिल गया मुझे, जिसकी तलाश थी मिल गया। मैं इसके एक लाख दे सकता हूँ। आपकी तारीफ़। एक इतिहासकार हूँ, नेशनल म्यूज़ियम के लिए ऐतिहासिक वस्तुएँ खरीदता हूँ। यह संदूक शहंशाह अकबर के अकबर के महल का है। यह लो एक लाख रुपए। वाह भगवान, चलो इसी खुशी में तुम्हें साड़ी दिलाऊं। सचमुच तुम्हारा संदूक सोना बनाता मुरली। मर गए।
संपत चंपत। संपत सेठ मगनलाल के घर। सेठ जी सौ रुपये उधार दे दो, शाम को डेढ़ सौ रुपये लौटा दूँगा। सिर्फ़ एक दिन में सौ पर पचास का फ़ायदा। संपत यह लो सौ रुपये। बेवकूफ़ सेठ लालच में आकर सौ रुपये भी गवा बैठा। शाम को, अरे संपत, तू सौ रुपये ले गया था, वह कब लौटाएगा? कौन सा रुपया? मैंने कुछ कुछ नहीं लिया। देखो भाई, यह संपत आज मुझसे सौ रुपये ले गया था, मुकर रहा है। कौन संपत? मैं चंपत हूँ। देखो भाई, मेरा नाम हाथ पर मशीन से लिखा हुआ है, चंपत। ठीक तो है सेठ, क्यों भले आदमी को परेशान कर रहे हो? दूसरे दिन चंपत एक आदमी के साथ, मुझे सौ रुपये उधार दे दो दे दो, शाम को डेढ़ सौ दे दूँगा। लो भाई चंपत। ब्याज के चक्कर में मूल भी खो बैठा। शाम को, चंपत रुपए कब लौटाओगे? कौन चंपत? मेरा नाम चंपत नहीं, संपत है। देखो मशीन से लिखा है, मैंने तुम्हें कुछ कुछ नहीं देना। ठगा गया, चाचा चौधरी के पास चलना चाहिए। चंपत सौ रुपये ठग कर ले गया, मेरे भी। तुम जाओ और मुझे सोचने का मौका दो। उनके जाने के बाद चाचा जी सौ रुपये दे दो, शाम को डेढ़ सौ लौटा दूँगा। यह लो, पर यह तो बताओ तुम्हारा नाम क्या है? संपत। मुझे इसका पीछा करना चाहिए। चंपत मैं चाचा चौधरी को ठग कर आ रहा हूँ। हाँ हाँ यह वाकई में अच्छा धंधा है, कमाई का। दोनों जुड़वा हैं। हूँ तो यह है चंपत संपत का राज। अरे मारे गए, चलो लौटाओ सबके पैसे। यह चंपत संपत जुड़वा भाई है, हम शक्ल होने का फ़ायदा उठाकर लोगों को ठगते फिरते हैं। यह लो अपने रुपए। बचाना अंतरिक्ष यात्री को। चाचा चौधरी कई दिनों तक जुपिटर पर साबू के साथ साथ रहा। आखिर एक दिन, साबू चलो अब घर चले। क्यों चाचा जी, क्या जुपिटर की, की ज़िंदगी अच्छी नहीं लगी? नहीं, ये बात नहीं, यहाँ लोगों ने मेरा जो आदर सत्कार किया है मैं उसे भूल नहीं सकता, परंतु अपना देश आखिर अपना देश ही है। अच्छी बात है, अब हम वापस चलते हैं। और रॉकेट चाचा चौधरी और साबू को लेकर जुपिटर से चल दिया। दोस्तों, साबू जुपिटर ग्रह का वासी है, ये वहाँ पर गया हुआ घूमने, अब वापस आ रहे हैं। साबू, वह देखो, वह हमारी पृथ्वी, वह तो फुटबॉल जैसी लग रही है, दूर से पृथ्वी ऐसी ही दिखाई पड़ती है। तभी साबू, वह देखो सामने कोई भटका हुआ अंतरिक्ष यात्री लगता है, उनकी मौत निश्चित ही लगती है। चाचा जी, हमें उसे बचाना चाहिए। साबू, नामुमकिन, जो कोई उसे बचाने रॉकेट से बाहर जाएगा वहीं अंतरिक्ष में खो जाएगा। मुझे एक तर, तरकीब सूझी है। क्या? ये पकड़ो, हमेशा आड़े वक्त काम आती है, आज भी हमारी मदद करेगी। इसका एक सिरा तुम्हारे पाँव से दूसरा रॉकेट से बाँध देते हैं, तुम फिर अंतरिक्ष में खो नहीं सकते। ठीक है, अंतरिक्ष में पगड़ी काफी लंबी है, मैं उस अंतरिक्ष यात्री तक पहुँच जाऊँगा। आहा, आ गया काबू में। वापस रॉकेट के अंदर। साबू, यह बेहोश है, इसे तुरंत ऑक्सीजन दो।
ऑक्सीजन देने में से अंतरिक्ष यात्री होश में आता है। मैं कहूँ, घबराओ नहीं, हम तुम्हारे मित्र हैं, तुम अंतरिक्ष में कैसे भटक गए? मैं अमेरिकन हूँ, मेरा नाम जॉनसन है। दूसरे साथियों के साथ रॉकेट द्वारा अंतरिक्ष में आया। मौसम अनुसंधान के लिए रॉकेट से बाहर निकला। मैं जिसे रस्सी से बंधा था, घूमते हुए खुल गई। कुछ देर तो ऑक्सीजन ऑक्सीजन के सहारे अंतरिक्ष में भटक भटकता रहा, फिर वह भी खत्म हो गई। फिक्र मत करो जॉनसन, हम शीघ्र ही पृथ्वी पर सुरक्षित पहुँच जाएँगे। पृथ्वी पर चाचा जी, आपका यह रॉकेट ज़रूरत से ज़रूरत से कुछ ज़्यादा बड़ा है। वह इसलिए कि साबू जैसा आदमी भी इसमें बैठ सके। अरे तुम लोग दो गए थे और तीन लौट रहे हो। भगवान तुम नहीं समझ सकोगी। बस यूँ समझ लो कि अंतरिक्ष में घूमते हुए ये मिल गए और हम इन्हें साथ ले आए। अब जल्दी से इनके लिए कटोरा भरकर लस्सी का और मक्खन डाल कर लाओ। <laughs> कीमती हीरा। चाचा चौधरी और दीपू किसी पहाड़ी शहर में सैर करने आए हैं। चाचा जी, आप जरा घूम कर आओ, तब तक मैं इस तरफ़ टहल कर आता हूँ। अच्छी बात है। थोड़ी दूर जाने पर आहा, हीरा है, ज़रूर कीमती हीरा है। तभी पीछे से एक अजनबी आता है। यह हीरा मेरे वाले कर दे छोकरे, नहीं तो मार मार कर भूता बना दूँगा। इस हीरे को बेचकर मैं लाखों कमाऊँगा, पर इसे छोड़ा तो शोर मचाकर लोगों को जमा कर लेगा। ठग ने दीपू को कोठरी में बंद कर दिया। अब इसे कोई बाहर नहीं निकाल सकता। खोलो खोलो, मैं बाहर जाकर हीरे को हीरे को बेच आता हूँ। अरे खोलो, अरे यह तो दीपू की आवाज़ लगती है। मास्टर चाबी यहाँ काम आई लो, ताला खुल गया। दीपू, पहले बदमाश को पकड़ो। वह मेरा कीमती हीरा ले गया। जल्दी करो, उस बदमाश को पकड़ो, वह कार से भागने वाला है। अब मुझे कोई नहीं पकड़ सकता। दीपू, आओ, इस ट्रॉली पर बैठकर हम उसका पीछा करते हैं। सड़क टेढ़ी मेढ़ी है, हम उसे जल्दी पकड़ लेंगे। वह रहा ठग, अब हम करीब करीब उसके सिर के ऊपर ही हैं। तभी ट्रॉली की तार टूट जाती है। अरे, यह क्या? धड़ाम, हाय, उसके सिर पर गिरे। डिशू, ओह, मेरे दांत टूट गए। यह लो अपना हीरा, अब मैं कभी बच्चों से चीज़ नहीं छीनूँगा। छत्ते का महत्व। काम करके करके काफ़ी थक गया हूँ, जरा अहाते में सुस्ता लूँ। ओह, मधुमक्खी बैठी। क्या हुआ साबू, तेरी चीख सुनकर मुझे बाहर आना पड़ा। काट लिया मधुमक्खी ने। मधुमक्खी ने मुझे काट लिया। मैं भी यह छत्ता उखाड़ कर बाहर फेंक देता हूँ। ऐसा ना करना, मधुमक्खी के बड़े फ़ायदे हैं। इसके छत्ते से हमें शहद मिलता है, जो कई बीमारियों को दूर करने में काम आता है। आ मैं तेरे साथ, आ मेरे साथ वैद्य जी से तेरे सिर पर दवाई लगवा देते हैं। लोटन, साबू और Chacha Chaudhary बाहर चले गए हैं, चाची घर में अकेली है। चोरी करने का इससे अच्छा मौका और नहीं मिलेगा। ठीक है। अरे कौन बचाओ, चुप, जरा भी आवाज़ निकाली तो गला घोट कर मार देंगे।
कसकर बांधो ताकि यह किसी को मदद मदद के लिए न बुला सके। सारे संदूक उठाकर ले चलो। इसमें काफ़ी सामान है, हम मालामाल हो गए। अब जल्दी भाग चलो। टक्कर। ओह, यह क्या? बाप रे, मधुमक्खियाँ। <laughs> Chacha Chaudhary और साबू लौटते हैं। साबू देखो, दो चोर हमारे घर से भाग रहे हैं। अच्छा, मैं भी उनकी खबर लेता हूँ। तुम्हारी ज़रूरत नहीं, मधुमक्खियाँ ने उनकी खबर ले ले रही है। हा हा, यही है उनका एक और फ़ायदा है। <laughs> चौधरी चौधरी भाई भाई। विदेशी जासूस। शेखू, आज दशहरा, यह बम फटना चाहिए। रावण के बुत में यह बम चुपके से रख देना, जब उसे आग लगेगी यह फट जाएगा और सैकड़ों लोग मर जाएँगे। बेवकूफ़, बम को छिपा कर ले जा। बम को पगड़ी में रख लेता हूँ, अब मुझ पर कोई शक नहीं करेगा। Chacha Chaudhary, आज मेरी खोपड़ी में खुजली हो रही है, अपनी चाँद में थोड़ा तेल मल लीजिए। <laughs> तो नहीं समझता, जब मेरे सर की खोपड़ी में खुजली होती है तो यह संकेत है कि कहीं गड़बड़ होने वाली है। मैं चला। इतने बड़े शहर में यह कैसे पता चलेगा कि कहाँ आपकी आवश्यकता है? आज दशहरा है, गड़बड़ भीड़ वाले इलाके में ही होती है। रामलीला मैदान। आओ हम यहाँ चौकन्ने होकर खड़े हो जाएँ। जासूस रामलीला लीला मैदान में पहुँचा। अरे, रावण के भूत के पास तो पहरा दिया जा रहा है। उसे यहाँ से खिसकाने के लिए एक ट्रिक याद आई। अरे, लगता आपको कहीं देखा, क्या नाम आपका? Chacha Chaudhary. मैं शेखू चौधरी। चौधरी चौधरी भाई भाई, आओ गले लग जाएँ। शेखू चौधरी, जब हम किसी को भाई भाई बनाते हैं तो पगड़ियाँ बदल लेते हैं। आओ एक दूसरे की पगड़ी। अरे अरे बम, पगड़ी उतार दी उसकी। बोले, बम यहाँ किस लिए लाया था? बोल, बताता हूँ, मैं विदेशी जासूस हूँ। उसके ही पर डंडा मारा, लठ त्राक। चाचा जी, आपने हज़ारों लोगों की जानें बचा ली। साबू की चाहिए। अरे भाई भाई साबू, क्या बात है, आज कुछ सुस्त दिखाई दे रहे हो। कुछ ठंड लग रही है चाचा जी। गरम गरम चाय पिलो, सुस्ती और ठंड दोनों भाग जाएँगी। मैं भी चाय बनाकर लाती हूँ। कुछ देर के बाद। जल्दी लाओ भगवान। हा हा, मेरे लिए इतने छोटे कप में चाय, कोई बड़ा बर्तन लाओ। कुछ देर के बाद। लो, भैंसों को पानी देने वाले टब में लाई हूँ, अब तो काफ़ी है ना? है तो यह भी छोटा, पर खैर पी ही लेता हूँ। दस लीटर दूध और चार किलो चीनी तुम्हारी चाय में खर्च होगी। यह राशन का जमाना है, कैसे कैसे चलेगा ये खर्च? मैं काम करूँगा, मुझे काम दो। अच्छी बात है, मैं काम ढूँढने जा रहा हूँ। जंगल में एक आदमी रो रहा है। क्यों भाई, क्या हुआ? एक ठेकेदार से एक हज़ार रुपए में इस जंगल के सारे पेड़ एक दिन में काटने का तय हुआ था। शाम होने के को है और एक भी पेड़ नहीं कटा। मैं तुम्हारे सारे पेड़ कटवा देता हूँ, मुझे आधे पैसे दे दोगे? मंजूर है। लो भाई साबू, दस मिनट में जंगल काट दो, अभी लो। और साबू का कुल्हाड़ा पेड़ों को गाजर मूली की तरह काटने लगा।
लो, सारा जंगल साफ कर दिया। साबू, तुम्हारी आज की रोटी के पैसे बन गए। किताबों की चोरी। पब्लिक लाइब्रेरी के डायरेक्टर। आइए डायरेक्टर साहब, कैसे आना हुआ? चाचा जी, कुछ दिनों से हमारी लाइब्रेरी की, की किताबें चोरी हो रही हैं। चालाक चोर इस सफाई से चोरी करता है कि करता है कि किसी को कुछ पता नहीं चलता। जब तक लाइब्रेरी की आधी ओहो ये सॉरी दोस्तों, ये बटन गलत दब गया आगे वाला। अब तक लाइब्रेरी की आधी से ज़्यादा किताबें चोरी जा चुकी हैं। चोर को पकड़ने के लिए आप कुछ करिए। डायरेक्टर साहब, आप निश्चिंत होकर जाइए, चोर पकड़ा जाएगा। चाचा चौधरी की दुकान, यहाँ पुरानी किताबें खरीदी और बेची जाती हैं। कुछ ही देर में, ए भाई, ये पुरानी किताब खरीदोगे? अरे इस पर तो लाइब्रेरी की मोहर लगी है, जरूर चोरी की होगी। मैं इस किताब के नौ रुपये दूंगा, दूसरे छह से ज़्यादा ज़्यादा नहीं देंगे इसके, लाओ। पर इतने पैसों से तुम्हारा क्या बनेगा? और मत लाओ, हमारे हमारा हजारों का हिसाब किताब करेंगे। ठीक है, मैं भी लाया। कुछ देर बाद, ए भाई लो, मैं सारी किताबें ले आया। ट्रक को तुम हमारे गोदाम की तरफ ले आओ। किधर है गोदाम? मेरे पीछे चले आओ। कुछ कुछ दूर जाने पर, बस यहाँ पर रोक लो ट्रक। अरे बाप रे, तो वहीं पर आ गए जहाँ से किताबें चुराई थी। डायरेक्टर साहब, आप अपनी किताबें गिन लीजिए, मैं इसे जरा थाने तक छोड़ आता हूँ। दूध का दूध, पानी का पानी। मिट्ठू बोल राम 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 राम। वाह, कहो मैं हरी मिर्च खाता हूँ, मैं हरी मिर्च खाता हूँ। बस आज का पाठ इतना ही, आओ तुम्हें घुमाने ले जाऊं। कलवा ग्वाले की डेयरी। अरे कलवा, ये दूध है या गंग, गंगा जल? जरा मुंह संभाल कर बात करो साहब। न, साफ न, नजर आ रहा है कि तुमने दूध में पानी मिलाया है। हम तुमका बर्तन समेत उठाकर फेंक देवेंगे। <laughs> अरे भाई, सवेरे सवेरे क्यों झगड़ रहे हो? चाचा जी, यह कलवा दूध में पानी मिलाकर सबकी आंखों में धूल झोंकता है। हम दूध में पानी नहीं मिलाते हैं। तो फिर पानी में दूध मिलाते होगे। <laughs> आज जाओ कलवा से कल निपटेंगे। ठीक है। कलवा ले मेरा तोता, एक दिन के लिए तू अपने पास रख ले। ओ लल्लू की माँ, चौधरी हमका तोता दे दे गवा है ये यह। दूसरे दिन, ओ लल्लू की माँ, चार आज हमने एक बाल्टी दूध में चार बाल्टी पानी मिलाया है। अरे अगर किसी को पता चल गया तो? हमारे तुम्हारे सिवाय तीसरा तीसरा और है ही कौन यहाँ? हाँ भाई कलवा, दूध में कितना पानी मिला है? देखो चौधरी, हमको सुबह सुबह गुस्सा मत दिलवाओ, अभी पता चल जाता है। क्यों मियाँ मिट्ठू, आज तुमने कलवा से कौन सा पाठ सीखा? ओ लल्लू की माँ, आज हमने एक बाल्टी दूध में चार बाल्टी पानी मिलाया है। माफ कर दो चौधरी, हम अपना कसूर मानते मानते हैं। अब हम कभी दूध में पानी नहीं मिलावेंगे। <laughs> सुखी राम दुखी राम। चाचा जी, दुनिया में सुखी कौन और दुखी कौन है? सुखी वही जो मन से सुखी है, बाकी सब दुखी हैं। बड़े महलों वाले दौलतमंद कैसे दुखी हो सकते हैं? वे तो पैसे से सब कुछ खरीद सकते हैं। तुम्हारी समझ में ऐसे नहीं आएगा, आओ मैं तुम्हें समझाऊं। कुछ दूर जाने पर ऊ अरे यह किसके रोने की आवाज़ है? यह तो कंजूसी राम है। तुम्हें क्या तकलीफ़ है? नोटों के ढेर पर बैठे रहते हो तुम। यही दौलत तो मेरे दुख का कारण है। दिन रात नोटों के ढेर पर बैठे रहता हूँ, कहीं से चोर न चुरा ले। इन्हें बैंक में जमा करा दो। न न, यह काले धन की कमाई है, वहाँ से चोर न से इनकम टैक्स वाले ले जाएँगे। देखा, इतनी दौलत होते हुए कंजूसी राम खुश नहीं है। कहो जम्बो पहलवान, तुम क्यों उदास हो? कहते हैं तंदुरुस्ती हज़ार नियामत है। महँगाई बढ़ती जा रही है और खुराक घटती जा रही है। यही हाल रहा तो एक दिन कुछ भी नहीं मिलेगा और मैं दुबला हो जाऊँगा। देखा, यह हट्टा कट्टा पहलवान भी खुश नहीं। आओ अब और आगे बढ़े। मौजीराम, क्यों उछल रहे हो? लॉटरी निकल आई क्या? अजी कहाँ लॉटरी का टिकट, टिकट खरीदने लायक पैसे मेरे पास हैं कहाँ? रोज रोज इतना कमाता हूँ कि रूखी सूखी मिल जाए और लंबी तान कर बस सो सकूँ बस। तो तुम्हारी खुशी का रहस्य है। सूखी रोटी हलवा पूड़ी समझ कर खाता हूँ, मस्ती से दिन गुजारता हूँ। <laughs> देख मौजीराम मन से सुखी है। तो दोस्तों फिनिश हुई है कॉमिक्स, अच्छी थी, कॉमेडी थी। तो दोस्तों अगर दोस्त अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दो, ताकि मैं आपके लिए और अच्छी कॉमिक्स यहाँ पर डालता रहूँ। थैंक्स।